हेलो एवरीबॉडी, आई होप आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू class 12 हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो cbsE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे और साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो हमारी class 12 biology unit number 7 that is genetics and evolution, और इस यूनिट का हम सेकंड चैप्टर कवर कर रहे हैं जो कि है Molecular Basis of Inheritance। आपके ncert में ये चैप्टर नंबर 5 है और इस चैप्टर का हम आज एक टॉपिक, टॉपिक कवर कर रहे हैं जो कि है human genome project part 2। ठीक है, तो पार्ट 1 हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं जिसमें मैंने बहुत कुछ समझाया था आपको। तो इस पार्ट में हम सेलिएंट फीचर्स देखेंगे human genome project के, right. Are you guys ready? जल्दी बताइए। अगर अभी तक आपने पहला वाला पार्ट नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले पहला वाला पार्ट देख लीजिए, पार्ट 1 देख लीजिए, उसके बाद ही आप पार्ट 2 पे आइए, राइट। नहीं तो पता चले क्या ही चल रहा है, समझ में ही नहीं आना है। क्यों? क्योंकि आपने पार्ट 2 से स्टार्ट किया, पार्ट 1 तो ज़रूरी है ना, राइट। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। Are you guys ready? तो जल्दी से अटेंडेंस लगा दीजिए अपनी अपनी। और अटेंडेंस कैसे लगाना है ये तो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कैसे लगाना है अटेंडेंस, बताइए। वीडियो को लाइक करना है एंड वीडियो को शेयर करना है अपने दोस्तों, भाई बहनों और पड़ोसियों को, जिससे वो भी हमारे साथ अच्छे से पढ़ाई कर सके एंड अपने सब्जेक्ट को काफ़ी स्ट्रॉन्ग बना सके, राइट। चलिए तो चलते हैं, क्या है salient features of human genome. तो देखते हैं salient features. Some of the salient observation drawn from human genome project are as follows. तो भाई human genome project को करने के बाद हमने क्या-क्या चीज़ें नोटिस करी, क्या-क्या ऑब्जर्वेशंस हुई, वो सब चीज़ हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला पॉइंट है human genome contains 3164.7 million base pair. तो इनका कहना है ह्यूमन जीनोम मतलब ये किसकी बात कर रहे हैं, हैप्लॉइड सेल की। किसकी? हैप्लॉइड सेल की, राइट। तो इनका कहना है एक हैप्लॉइड सेल में जो टोटल बेस पेयर है वो कितने हैं, 3164.7 मिलियन बेस पेयर्स, राइट। इतना क्लियर हुआ।
ये कब पता चला? Human genome project के बाद, है ना। The average gene consist of 3000 bases. इनका कहना है एक एवरेज जीन में, हम एवरेज जीन का अगर आपसे पूछा जाए कि एक जीन में कितने बेस पेयर होते हैं, तो भाई ज़रूरी थोड़ा ना है कि सब में बिल्कुल एग्जैक्ट हो कि मैंने बोल दिया एक जीन में 50 बेस पेयर होते हैं, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है इतने सारे जीन है सब में 50 ही बेस पेयर हो, नहीं ना। तो जीन में बेस पेयर का जो नंबर है वो वेरी करता है, राइट। तो उस कंडीशन में हम क्या निकालते हैं, जल्दी बताइए। उस कंडीशन में हम एवरेज निकालते हैं। जैसे कि मैं बात करूं, आपके स्कूल में आपकी मार्कशीट आई होगी, है ना, टेंथ की, इलेवेंथ की, ट्वेल्थ की, तो आपकी जो मार्कशीट आई है, क्या आपकी फिजिक्स की अलग मार्कशीट आई है, केमिस्ट्री की अलग मार्कशीट आई है, आ, हिंदी की जो भी आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट है, हिंदी, म्यूज़िक जो भी है, उसकी अलग मार्कशीट आई है, या आपकी इंग्लिश की अलग मार्कशीट आई है, मैथ्स की अलग आई है, ऐसा हुआ क्या? Biology की अलग आई? नहीं ना। आपकी एक मार्कशीट आती है जिसमें सभी का कैलकुलेटिव एवरेज परसेंटेज होता है सारे सब्जेक्ट का। जैसे कि आपके पांच सब्जेक्ट है, राइट, आपके पांच सब्जेक्ट है, केमिस्ट्री, फिजिक्स, है ना, Biology, और क्या हो जाएगा आपका इंग्लिश। मेरा म्यूजिक था इसलिए मैं म्यूजिक लिख रही हूँ, राइट, एंड म्यूजिक। चलिए, तो ये पांच सब्जेक्ट हो गए। चलिए, तो सपोज आपके केमिस्ट्री में आए 88 मार्क्स, कितने आए? 88 मार्क्स। फिजिक्स में आए 85 मार्क्स, Biology में आए 97 मार्क्स, राइट, इंग्लिश में आए 90 मार्क्स एंड म्यूजिक्स में, म्यूजिक में आए 98 मार्क्स, राइट। ये हमारे क्या हो गए, मार्क्स हो गए, ठीक है। तो ये हमारे क्या हो गए, मार्क्स। और भी थोड़ा सुधार लेते हैं, हाँ चलो, ये अभी ये मत सोचना कि मेरे मार्क्स है, राइट, ये मार्क्स हो गए सारे, ठीक है। तो ऐसा तो नहीं है आपकी ट्वेल्थ में केमिस्ट्री की अलग मार्कशीट आई, फिजिक्स की अलग आई, Biology की अलग आई, इंग्लिश की अलग आई एंड म्यूजिक की अलग आई, नहीं, एक ही मार्कशीट आई थी जिसमें परसेंटेज आए। तो क्या किया हमने, टोटल किया, ठीक है, इतना पूरा टोटल किया एंड उसको डिवाइड किया आपने किससे, 500 एंड इंटू 100 कर दिया, तो आपका परसेंटेज निकल के आ गया कि हाँ आपका एवरेज परसेंट इतना है। मतलब एक प-, आप, अ, अगर मैं इंडिविजुअल निकालूं तो आपका केमिस्ट्री का परसेंट अलग है, फिजिक्स का परसेंट अलग है, Biology का अलग है, बट अब मैंने एक ही मार्कशीट बनाई तो उसमें एवरेज परसेंट निकल के आया है सबका। वैसे ही क्या किया गया है यहाँ पर, जल्दी बताइए, वैसे ही यहाँ पर क्या किया गया है बेटा, यहाँ पर एवरेज बेस पेयर निकाले हैं किसमें, जीन में, कि एवरेज बेस पेयर जो जीन में होते हैं वो कितने होते हैं, 3000 बेसिस, राइट। बट हर एक जीन में 3000 बेस पेयर नहीं होते, राइट, बेसिस नहीं होते। इनका कहना है बट साइजेस वेरी ग्रेटली, इनका कहना है साइज वेरी करते हैं, काफी ज्यादा वेरी करते हैं। With the largest known human gene, human gene जो लार्जेस्ट नोन जीन है जिसको हम डिस्ट्रोफिन कहते हैं, डिस्ट्रोफिन जीन, इसमें टोटल जो बेसिस हैं वो कितने हैं, 2.4 मिलियन बेसिस। 2.4 मिलियन और 3000 में डिफरेंस है या नहीं, है ना। यहाँ पर कितने सारे बेसिस है और यहाँ पर हमने एवरेज जीन का बेस बोला कितना, 3000, राइट। तो ये वेरी कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर जीन का साइज के अकॉर्डिंग नंबर ऑफ बेसिस भी वेरी करेंगे, बट हम एवरेज की बात करें तो वो कितना होगा, 3000, राइट। वहीं पर मैं बात करूं, एक सबसे स्मॉलेस्ट जीन होता है हमारा, ठीक है, स्मॉलेस्ट ह्यूमन जीन, ठीक है, जो कि टीडीएफ है, क्या है, टीडीएफ, और इसमें टोटल 14 बेसिस होते हैं। कितने होते हैं, 14 बेसिस, और ये प्रेजेंट होता है वाई क्रोमोसोम पर। कहाँ प्रेजेंट होता है, वाई क्रोमोसोम पर, राइट। तो अब एक में इतने ज्यादा और एक में इतने कम, तो ये बिल्कुल वेरी कर रहा है, बट हम एवरेज की बात करेंगे तो हमें कितना लिखना है, 3000 बेसिस। अब देखिए, the total number of genes is estimated at three thousand, uh, 30,000, right? तो यहाँ पर पहले जो एस्टिमेशन लगाया गया था, अनुमान लगाया गया था, तो बेसिस इन्होंने क्या बोला कि एक जीन जो है हमारे अंदर जो टोटल नंबर ऑफ जीन है वो कितने हैं, 80,000 से 1,40,000 जीन्स होते हैं। ये एस्टिमेशन लगाया गया था human genome project से पहले, ठीक है, कि हमारे अंदर टोटल इतने क्या होते हैं, जीन्स होते हैं। बट human genome project के बाद पता चला कि हमारे अंदर जो जीन्स है वो कितने हैं, 30,000, ठीक है, जो कि काफी कम है एस्टिमेशन से, right. Almost all the 99.9% nucleotide bases are exactly the same in all the peoples. क्या मैं ये पहले से ही बोलते आ रही हूँ, आप में, मुझ में, किसी में भी, हमारे अंदर, सबके अंदर 99.9% डीएनए जो है वो एग्जैक्टली सेम है। 0.1% डीएनए ही हमें इतने बड़े वर्ल्ड में सबसे अलग बनाता है, हर एक इंसान से अलग बनाता है। तो 0.1% का डीएनए इतना ज़्यादा चेंज लेकर आ रहा है हमारे अंदर, समझ में आया? इसके वजह से इतनी पॉपुलेशन में इतने अलग-अलग इंसान हैं जिनकी हर एक की आइडेंटिटी अलग-अलग है, राइट। तो हमारे अंदर सबके अंदर 99.9% डीएनए जो है वो क्या है, एग्जैक्टली सेम है। ये पॉइंट याद रहेगा या नहीं, जल्दी बताइए। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए बेटा। सारे पॉइंट्स आपको ncert में हाईलाइट करना है, वहीं पर लिखते जाना है जो जो चीजें मैं लिखवा रही हूँ, प्लीज, राइट। अब देखिए, the function are unknown for over 50% of the discovered gene. भाई जितने जीन डिस्कवर्ड हुए हैं, मतलब 3000 जीन जो कि डिस्कवर्ड है, उसमें से 50% जीन की मैं बात करूं या मैं ये बोलूं कि जितने भी नोन हमारे डिस्कवर्ड जीन हैं उसमें से 50% जीन का, अ, जो फंक्शन है वो क्या है, अननोन है। वो क्या फंक्शन करते हैं वो हमें नहीं पता है, राइट। जैसे कि मैंने बात की थी, हमने, अ, जब human genome project किया था तो उसमें हमने क्या लिया था, एक्सप्रेस्ड टेक्स्ट सीक्वेंस लिया था और होल जीनोम लिया था, राइट। तो वहां पर हमने क्या किया था, होल जीनोम में हमने जीनोम को पूरा डीएनए लिया था और डीएनए के फ्रेगमेंट्स लिए थे जिसमें कोडिंग एंड नॉन कोडिंग दोनों सीक्वेंस थे, मैंने आपको ये बताया था, राइट। तो यहाँ पर उस कोडिंग नॉन कोडिंग में, अ, कोडिंग सीक्वेंस जो है उसका क्या रोल है, किसका, किस जीन का क्या फंक्शन है, हर एक का पता नहीं कर पाए, राइट। मतलब अभी तक हमें 50% जीन का फंक्शन पता है एंड 50% जीन का फंक्शन नहीं पता। अब देखिए, less than 2% of the genome codes for protein. भाई देख रहे हो आप, लेस देन 2%, याद रखना लेस देन, ये पॉइंट को आपको याद रखना है। 2% से भी कम परसेंट जीनोम जो है वो कोड कर रहा है किसके लिए, प्रोटीन के लिए। मतलब पॉइंट यहाँ पर 2% से कम जीनोम जो है वो क्या हो रहा है, ट्रांसलेट हो रहा है किसमें, प्रोटीन में, राइट। चलिए अब देखिए, repeated sequence, repeated sequence make up a very large portion of the human genome. अगर मैं ह्यूमन जीनोम की बात करूं तो ह्यूमन जीनोम में जैसे मैं ये बात करूं कि ये डीएनए है, राइट, ये क्या है, डीएनए, ये ह्यूमन जीनोम है। तो यहां पर ह्यूमन जीनोम में A T G C A T G C A A C C A T G C, इनका कहना है, एक minute, sorry, excuse me, sorry sorry, देखिए इनका कहना है कि रिपीटेड सीक्वेंस जो है उसका लार्ज पोर्शन है हमारे ह्यूमन जीनोम में। जैसे कि यहाँ पर देखिए ए टी जी सी यहाँ पर भी रिपीट हो रहा है, ए टी जी सी यहाँ पर भी रिपीट हो रहा है, ए टी जी सी यहाँ पर भी रिपीट हो रहा है, राइट। तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, रिपीटेड सीक्वेंस जो है वो काफी बड़ा पोर्शन बना रहा है किसका, ह्यूमन जीनोम का, राइट। मतलब यहाँ पर जो बेसिस है, जो न्यूक्लियोटाइड है, उसका सीक्वेंस बार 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 रिपीट हो रहा है, राइट। अब देखिए The repetitive sequence, the repetitive sequence are stretches of DNA sequence that are repeated many times, sometimes hundreds to the thousand time. कई बार क्या होता है, ये जो रिपीटेड सीक्वेंस है वो 100 से 1000 टाइम क्या होता है, रिपीट होता है। एक जीनोम में ये रिपीटेटिव सीक्वेंस जो है 100 से 1000 टाइम रिपीट हो रहा है, right. They are thought to have no direct coding function. और यहाँ पर जो रिपीटेटिव सीक्वेंस है उसका डायरेक्ट कोडिंग फंक्शन नहीं है, वो कोड नहीं करता, राइट। इसको हम क्या बोलते हैं, जंक डीएनए, जो कि कोडिंग में रिस्पॉन्सिबल नहीं है, उस डीएनए को हम क्या बोलते हैं, जंक डीएनए या नॉन कोडिंग डीएनए, राइट। क्या बोलते हैं, नॉन कोडिंग या और जंक डीएनए, ठीक है, राइट। क्या बोलते हैं, नॉन कोडिंग या junk DNA. But they shed light on chromosome structure, dynamic and evolution, ठीक है। बट क्या भाई, ये क्या बना रहे हैं, क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर बना रहे हैं, राइट। चलिए तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अब इन्होंने क्या कहा है कि क्रोमोसोम नंबर 1 हैज मोस्ट जीन। याद रखना क्रोमोसोम नंबर 1 पे सबसे ज्यादा जीन प्रेजेंट होते हैं। कितने जीन प्रेजेंट होते हैं, 2968 जीन प्रेजेंट होते हैं। वहीं पर क्रोमोसोम नंबर 1 पर सबसे कम जीन प्रेजेंट होते हैं, कितने, 231 जीन्स, राइट। तो इसीलिए क्रोमोसोम नंबर पे 1 पे इतने ज़्यादा जीन्स प्रेजेंट थे, इसीलिए इसका सीक्वेंस करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था एंड टाइम लगा, जो कि कंप्लीट हुआ 2006 में। एंड human genome project जो था वो ख़त्म हो गया था 2003 में, मतलब 3 साल और लगे इसके सीक्वेंसिंग करने में, क्योंकि इस पे सबसे ज़्यादा जीन्स प्रेजेंट थे, राइट। क्लियर है या नहीं, जल्दी बताइए। Scientists have identified about 1.4 million locations where single basis DNA differences. भाई साइंटिस्ट ने ये चीज आइडेंटिफाई करी कि 1.4 मिलियन लोकेशंस ऐसी है जहां पर डीएनए में सिंगल बेस पर क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, बाकी पूरा सीक्वेंस सेम का सेम है। ऐसी इनको कितनी लोकेशन मिली, 1.4 मिलियन। आप समझ रहे हो, जैसे कि अगर मैं बात करूं ये क्या है, ठीक है, देखिए मैंने यहाँ पर इतने सारे यहाँ पर सीक्वेंस लिखे, अब आप रीड करिए A A T T G G C C A T C A T G C, right. अब यहाँ पर रीड करिए ए ए टी, टी की जगह जी आ गया, G G C C A T G C, बाकी सेम, बस यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, एक जगह चेंज कर दिया, टी के जगह जी ले आई, मतलब सिंगल न्यूक्लियोटाइड में चेंज किया, सिंगल बेस में चेंज किया। यहाँ पर देखिए ए ए टी, यहाँ पर सी कर दिया, यहाँ पर ए कर दिया, और इसको पढ़िए ये बिल्कुल सेम है, यहाँ मैंने चेंज कर दिया, राइट। मतलब मैंने सिंगल बेस के चेंज किया और मुझे इतना सारा डीएनए का सीक्वेंस मिला। तो इनका कहना है कि जब साइंटिस्ट आइडेंटिफाई मतलब उसको स्टडी कर रहे थे, देख रहे थे सीक्वेंस को, तो उनको जीनोम में 1.4 मिलियन लोकेशंस ऐसी मिली जहां पर सिर्फ सिंगल बेसिस में डीएनए में चेंज था, बाकी सारा का सारा डीएनए का सीक्वेंस सेम था, सिर्फ एक बेस में चेंज आया जिसे हमने एसएनपीएस या सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म कहा। मतलब यहाँ पॉलीमॉर्फिज्म का मतलब है, पॉली का मतलब मैनी, मॉर्फिज्म का मतलब मॉर्फोलॉजी डिफरेंस या मैं बोलूँ स्ट्रक्चर या फॉर्म्स, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे एक बेस के चेंज करने की वजह से डीएनए के इतने सारे स्ट्रक्चर या फॉर्म्स दिख रहे हैं। इनका कहना है कि सिंगल न्यूक्लियोटाइड में चेंज करने की वजह से मुझे डीएनए के काफी ज्यादा फॉर्म्स शो हो रहे हैं। प्रोनाउंस्ड एज स्निप्स, इसे इन्होंने क्या बोला, snips, right. Occur in humans, कहां पर है, ह्यूमंस में। This information promises to evolutionarize, evolutionarize the processes of finding chromosomal location for disease associated sequence and tracing human history, ठीक है। तो यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन जो है ये क्यों, आ, क्यों अच्छी रही हमारे को जानने के लिए, क्यों ज़रूरी हुई, क्योंकि इसकी वजह से हम क्या जान पाए कि कौन सा जीन या कौन सा सीक्वेंस जो है वो डिसीज एसोसिएटेड है, राइट। क्या है डिजीज एसोसिएटेड, मतलब इसमें चेंज होने की वजह से या ये जो जीन का सीक्वेंस है ये किस डिसीज को कॉज करेगा, ये पता करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा, राइट। इतना क्लियर है या नहीं, जल्दी बताइए।
तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है? बताइए क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है? देखिए, one of the greatest impact of having HG sequence may well be enabling the radically new approach of biological researchers, right? एक मिनट, एक मिनट, हाँ मैं वही बोलूं, क्या हो गया, ये एक पेज कैसे निकल गया। तो देखिए एप्लीकेशंस एंड फ्यूचर चैलेंजेस। तो भाई human genome project के बाद हमने क्या एप्लीकेशंस किए, इसके क्या एप्लीकेशंस रहे और क्या फ्यूचर चैलेंजेस हैं हमारे। चलिए तो देखिए, deriving meaningful knowledge from the DNA sequence will define research through the coming decades leading to our understanding of biological systems, right? भाई सिंपल सी बात है, हमने हमारे ह्यूमन के जीनोम की स्टडी कर ली, उसके सीक्वेंस की स्टडी कर ली, तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हुआ, मीनिंगफुल रहा। ये नॉलेज काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी थी हमारे लिए। क्यों? क्योंकि हम जान पाएँ कि ह्यूमन का जो बायोलॉजिकल सिस्टम है हमारा वो कैसे फंक्शन करता है, कैसे वर्क करता है। इसमें अगर सीक्वेंस में चेंजेस होते हैं तो हमारे सिस्टम में, बायोलॉजिकल सिस्टम में क्या-क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे, ये सारे चीज़ का नॉलेज हमें इन, अ, रिसर्च से मिला, राइट। अब देखिए, this enormous task will require expertise and creativity of tens of the thousand of scientists from varied disciplines, uh, in both the public and private sector worldwide. भाई अब ये जो है, ये हमें इसके लिए क्या है, टास्क जो है, इनॉर्मस टास्क जो है, इसके लिए हमें काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्टीज एंड क्रिएटिविटी की ज़रूरत पड़ी, ठीक है। और यहाँ पर इन साइंटिस्ट के डिसिप्लिन की वजह से, ठीक है, इनके डिसिप्लिन में हमें यहाँ पर प्राइवेट एंड पब्लिक सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है कि भाई कोई न्यू प्रोडक्ट अगर बनेगा तो वो कैसे बनेगा, अगर हमें न्यू मेडिसिन बनानी है तो वो कैसे बना पाएँगे हम, क्या, आ, कौन सा हमारे अंदर सीक्वेंस जो है किस डिसीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो हम ऐसी कौन सी चीज़ बनाएँ या हमारी बॉडी के अंदर डेफिशिएंसी आ रही है तो आर्टिफिशियली हम लैब में वो मेडिसिन या जो ड्रग है जो इस डिसीज़ को क्योर कर सके वो कैसे बनाएँ, ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था, राइट। तो इसके लिए बिल्कुल साइंटिस्ट का पूरा पूरा योगदान है, राइट। चलिए, one of the grote-, uh, greatest impacts of having the HG sequence may well be enabling the radially new approach of biological researchers. भाई सिंपल सी बात है, अगर आपको कुछ पता ही ना हो कि भाई ह्यूमन में क्या है, कैसे वर्क करेगा, हमें क्या बनाना है ह्यूमन के बेनिफिट्स के लिए, हमें कौन सी मेडिसिन बनानी है, उस मेडिसिन का एप्लीकेशन क्या होने वाला है, मोड ऑफ एक्शन क्या होने वाला है, कैसे पता होगा? जब हम ह्यूमन जीनोम के सीक्वेंस के बारे में जानेंगे, हमें ये पता है कि ये मेडिसिन, ये ड्रग कहाँ पर जाकर एप्लीकेबल है, क्या चेंजेस लेकर आएगा बॉडी में। तो जब तक हमें ह्यूमन बॉडी के बारे में ही नहीं पता होगा तो हम कैसे बनाएंगे ये सारी चीज़ें, राइट। तो ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी थी बायोलॉजिकल रिसर्च के लिए, राइट। इसने काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट डाला, ग्रेट इम्पैक्ट डाला किस पे, बायोलॉजिकल रिसर्च पे, right. In past, researchers studied one of the few genes at a time with whole genome sequence and new high uh, throughput technologies we can approach questions systematically and on the much broader scales, right? तो ये समझ में आ गया आपको? इतना जल्दी बताइए, इतना समझ में आया या नहीं? तो भाई काफ़ी ज़्यादा हमारे जीनोम में जो स्टडी हुई हमारी human genome project की वजह से हमारी जो स्टडी है और हमारी जो लाइफ है काफ़ी इजी हो गई, क्योंकि जो ह्यूमन में प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही थी या हम बात करें हमारे इकोसिस्टम में जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी, उन प्रॉब्लम्स का साइंटिस्ट क्या कर रहे हैं, उसका आ, कुछ ना कुछ ऐसा मैं बोलूँ एक तरीका निकाल रहे हैं जिससे हम फाइट कर सके, हमारे एग्रीकल्चर फील्ड को हम बेटर बना सके, ह्यूमन की लाइफ को बेटर बना सके, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स लेकर आए जो ह्यूमन के लिए काफ़ी अच्छे हैं। तो ये सारी चीज़ जो है हम इन्हीं रिसर्च की बदौलत कर पा रहे हैं, क्योंकि इन्हीं रिसर्च की वजह से हमारे पास नॉलेज है किसकी, हमारी इंफॉर्मेशन की, हमारे बायोलॉजिकल सिस्टम की, राइट। चलिए, तो इतना क्लियर हुआ या नहीं, जल्दी बताइए, इतना क्लियर हुआ या नहीं? They can study all the genes in genome, for example all the transcripts in particular tissue और ऑर्गन और tumour, how tens of thousand of gene and protein work together in interconnected network to orchestrated the chemistry of life. ठीक है, तो यहाँ पर भाई ये पता चला कि कौन सा जीनोम, जीनोम के अंदर जो जीन है वो ट्रांसक्राइब होता है, कौन सा प्रोटीन बनाता है, टिश्यू, पर्टिकुलर टिश्यू में उसका क्या रोल है, ऑर्गन में उस प्रोटीन का क्या रोल है, ये सारी चीज़ें जो है, कौन सा प्रोटीन दूसरे प्रोटीन से इंटरकनेक्टेड है, इनका क्या फंक्शन है, कैसे फंक्शन एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है, ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा, राइट। इतना क्लियर हुआ या नहीं, जल्दी बताइए, इतना समझ में आया या नहीं बताइए। तो यहीं पर हमारा human genome project का पार्ट टू ख़त्म होता है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ये सिर्फ इंफॉर्मेटिव वीडियो थी, जो कि हमारी ncert से पूरी रिलेटेड थी, राइट। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो आप हमें यूट्यूब चैनल पे तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे ऐसा मैं सोच रही हूँ, और अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे सारे के सारे अपडेट्स नोटिफिकेशन आपको डेली बेसिस पर मिल सके, डेली बेसिस पर आप वीडियोस देख सके, लाइव सेशन अटेंड कर सके। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज पर। तो पेज को फॉलो करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली गूगल पे जाना है एंड टाइप करना है Magnet Brains. जैसे ही आप Magnet Brains टाइप करोगे तो आपको इस टाइप का एक ओपन होगा पेज, जिसमें class kindergarten to class 12th की कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल होगी और स्पेशली 11th and 12th class के लिए यहाँ पर आपको स्ट्रीम वाइज कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल होगी। एंड इस प्लेलिस्ट में इंक्लूड रहेगा आपका हर एक चैप्टर का ncert थ्योरी, आपका जो एडवांस थ्योरी है वो, ncert सोल्यूशन, आपका ncert सोल्यूशन के बाद MCQs, MIQs, one shot revision, quick revision and daily practice question, ये सारी की सारी चीज़ें इंक्लूड रहेगी आपकी प्लेलिस्ट में। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is W W dot magnet brains dot com, और आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp. आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं Magnet Brains के टॉप कोर्सेज की तरफ। उससे पहले जान लीजिए Magnet Brains के दो चैनल है, Hindi medium channel and English medium channel. Hindi medium channel पे सारे कोर्सेज आपको हिंदी में अवेलेबल रहेंगे, वहीं पर इंग्लिश मीडियम चैनल पे सारे कोर्सेज आपको इंग्लिश में अवेलेबल रहने वाले हैं, राइट। इसके अलावा कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं तो वो देख लेते हैं। यहाँ पर आपको चैनल पे cbsE बोर्ड की प्रिपरेशन कराई जाती है। किसकी? cbsE बोर्ड की प्रिपरेशन। क्या सिर्फ cbsE बोर्ड की प्रिपरेशन की जाती है Magnet Brains पे? क्या स्टेट बोर्ड्स वाले बच्चों के लिए Magnet Brains का प्लेटफॉर्म नहीं है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि Magnet Brains CBSE बोर्ड के साथ स्टेट बोर्ड को भी इंक्लूड करता है, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इसके साथ ही Vedic maths crash course and spoken English. ये सारे के सारे टॉप कोर्सेज Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ 100% फ्री में प्रोवाइड कराता है। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास, किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो जुड़े रहिए मुझसे और Magnet Brains से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।